प्यारे बच्चों, sudhi hindi classes में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज का विषय है हमारा प्रत्यय। विषय में आगे बढ़ने के पूर्व यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करें। देखिए अपने टॉपिक को, प्रत्यय। प्रत्यय किसे कहते हैं? जो किसी शब्द के बाद में जुड़कर उसके अर्थ को बदल देते हैं उसे प्रत्यय कहते हैं। प्रत्यय क्या है? प्रत्यय किसे कहते हैं? जो किसी शब्द के बाद में जुड़कर उसके अर्थ को बदल देते हैं उसे हम प्रत्यय कहते हैं। प्रत्यय के भेद, प्रत्यय के कितने भेद होते हैं? प्रत्यय के दो भेद होते हैं। एक होता है krit pratyay, अर्थात जिसे हम कृदंत के नाम से जानते हैं। दूसरा होता है तद्धित प्रत्यय। तो प्रत्यय के कितने भेद होते हैं? दो प्रत्यय होते हैं, एक krit pratyay और दूसरा तद्धित प्रत्यय। देखिए krit pratyay किसे कहते हैं? जो प्रत्यय धातु में लगकर संज्ञा व विशेषण शब्द बनते हैं उन्हें हम krit pratyay कहते हैं। जो प्रत्यय धातु में लगकर, जो धातु होते हैं जैसे पठ, गम, नी, ठीक है, ये जो धातु रूप में लग करके संज्ञा व विशेषण शब्द बनते हैं उन्हें हम krit pratyay या कृदंत प्रत्यय के नाम से जानते हैं। अब देखिए अगला है तद्धित प्रत्यय। तो तद्धित प्रत्यय किसे कहते हैं? जो संज्ञा, जो धातु में नहीं बल्कि जो संज्ञा, सर्वनाम तथा विशेषण शब्द के बाद में जुड़कर शब्द में परिवर्तन आता है उसे हम तद्धित प्रत्यय कहते हैं। क्या कहते हैं? जो संज्ञा, सर्वनाम तथा विशेषण शब्द के बाद जुड़कर शब्द में परिवर्तन लाते हैं या आता है उसे हम तद्धित प्रत्यय कहते हैं। जैसे उदाहरण देखेंगे, पहला प्रत्यय है आई। ये सारे प्रत्यय लिखे हुए हैं, ये प्रत्यय से निर्मित शब्द लिखे हुए हैं। आई, त्वा, ता, पन, आहट, आवट और ईय, इतने प्रत्यय लिखे हुए हैं। अब देखिए आई प्रत्यय से निर्मित शब्द, क्योंकि शब्द के बाद में लगकर जो शब्द के अर्थ को बदल देते हैं उसे हम प्रत्यय कहते हैं। जैसे चतुराई, चतुर में आई प्रत्यय लगी है, हो गया चतुराई। लिखाई, लिखदन आई, इसमें क्या है? ये कौन सा प्रत्यय है? धातु रूप है लिख। जैसे पढ़ाई, पढ़ में आई प्रत्यय, पठ में आई प्रत्यय बराबर पढ़ाई। मिठाई, तो चतुराई, लिखाई, मिठाई, पढ़ाई, सिलाई, ये सब आई प्रत्यय से युक्त निर्मित शब्द बने हैं। त्वा, त्वा ज्यादा पूछा जाता है, जैसे प्रभुत्व, महत्व, ममत्व और कवित्व। जो शब्द के बाद में लग करके उसके अर्थ को बदल दें उसे हम प्रत्यय कहते हैं। तो त्वा प्रत्यय सब में बाद में लगा हुआ है, तो यही हमारा प्रत्यय हो गया। जैसे अगला प्रत्यय है ता प्रत्यय। जैसे सुंदर है, सुंदर तो शब्द है, विशेषण बताया गया है, विशेषता है, तो सुंदरता, ता जब लगा तो हो गया ता प्रत्यय। सुंदरता, मृदुता, महानता और मधुरता। शब्द के अंत में जो लगा हुआ है उसे हम प्रत्यय कहते हैं। शब्द के अंत में जुड़कर जो उसके अर्थ में परिवर्तन ला देता है उसे हम प्रत्यय कहते हैं। तो मधुर शब्द है, मधुरता, तो ता प्रत्यय लग गया है, हो गया मधुरता। अगला है पन। पन में जैसे बचपन, कैसा है? बचपन, लड़कपन, भोलापन, पागलपन। तो पन इसमें बाद में लगा हुआ है, जुड़ा हुआ है, इसलिए यह पन प्रत्यय हुआ। आहट, आहट में क्या है? जैसे घबराहट, जगमगाहट, आहट बाद में लगा हुआ है, जगमगाहट, गड़गड़ाहट, तो यह आहट प्रत्यय से युक्त शब्द है। जैसे आवट, क्या है? आवट, इसे निर्मित शब्द क्या है? सजावट। सजावट, सज धन आवट बराबर सजावट, मिल धन आवट बराबर मिलावट। आवट बाद में आया है इसलिए यह हमारा प्रत्यय है। थकावट, ऐसा है, थकान से हो गया थकावट। बनावट, तो बनावट ये प्रत्यय, इसमें बन में आवट प्रत्यय लगा है इसलिए यह बनावट हुआ। अब ईय प्रत्यय है, जैसे ई प्रत्यय है नगरीय, जातीय, मानवीय, ये ई प्रत्यय से निर्मित सारे शब्द हैं, क्योंकि शब्द के बाद में ई लगा हुआ है इसलिए ई प्रत्यय से निर्मित सारे ये शब्द हैं। तो इस तरह हमारा यह प्रत्यय का चैप्टर भी आज समाप्त हुआ। धन्यवाद।